हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Pankaj, welcome to crazy GK trick. तो फ्रेंड्स, आज है 17 अगस्त 2021 और आज cgl की एग्ज़ाम का तीसरा दिन है। तो चलिए समझ लेते हैं कि आज की एग्ज़ाम में किस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिले हैं और GS के अधिकतर क्वेश्चन कहाँ से आए हैं। देखिए, GS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं वो आपको मैं समझा देता हूँ। उसके बाद रीजनिंग और Maths के जो प्रॉब्लम है वो गौरव सर और निशित सर आपको बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम शॉर्ट में एग्जाम पैटर्न की बात करें तो GS में जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन हमें देखने को मिले हैं वो नेशनल पार्क और सेंचुरी, खेल प्रतियोगिताएं और झीलों से देखने को मिले हैं। तो देखिए, इन तीन क्राइटेरिया को एग्जाम में बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी दी जा रही है। इसीलिए दोस्तों, नेशनल पार्क, खेल प्रतियोगिताएं और झीलों के सभी फैक्ट आप याद करके जाइएगा। और करंट अफेयर्स से तो आप जानते ही हैं कि 2020 और 2021 का पूरा करंट अफेयर्स पूछा जा रहा है। तो अब देखिए कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे गए हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए, भीतरकनिका नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? भीतरकनिका नेशनल पार्क भारत के ओडिशा राज्य में स्थित है, जो कि लुप्तप्राय खारे पानी के मगरमच्छ के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। इसके अलावा ओडिशा से एक और नेशनल पार्क पूछा जा सकता है कि सिमलीपाल नेशनल पार्क किस राज्य में है, तो ये भी भारत के ओडिशा राज्य में स्थित है। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, किस अनुच्छेद के तहत संघ की राज्य भाषा हिंदी होगी और लिपि देवनागरी होगी? तो इससे रिलेटेड सारे फैक्ट दोस्तों मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। आप सभी जानते हैं कि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनपचास को संविधान सभा के द्वारा हिंदी को राजभाषा के रूप में घोषित किया गया था और इसे संविधान के आर्टिकल 343 में ऐड किया गया है। तो संविधान के आर्टिकल 343 के तहत संघ की राज्य भाषा हिंदी होगी और इसकी लिपि देवनागरी होगी। क्योंकि इसकी घोषणा 14 सितंबर उन्नीस सौ उनपचास में की गई थी, इसीलिए 14 सितंबर को हर साल राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये क्वेश्चन हमसे पिछली शिफ्ट में पूछा गया था। एक क्वेश्चन हिस्ट्री से देखिए दोस्तों, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? वेरी सिंपल क्वेश्चन था वैसे ये। भारत का नेपोलियन चंद्रगुप्त मौर्य को कहा जाता है, जो कि मौर्य वंश का संस्थापक है। चंद्रगुप्त मौर्य ने ही देखिए मगध की गद्दी पर नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद को हराया था और धनानंद को हराकर मौर्य वंश की स्थापना की थी। इसके अलावा अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए कि ईरान का नेपोलियन किसे कहा जाता है, तो ईरान का नेपोलियन दोस्तों नादिर शाह को कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, फीफा विश्व कप 2022 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? 2022 का फीफा विश्व कप कतर में आयोजित किया जाएगा। 2018 में फीफा विश्व कप का आयोजन रूस में किया गया था और इस प्रतियोगिता को यूरोप के देश फ्रांस ने जीता था।
अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? मानव के शरीर में कान में सबसे छोटी हड्डी होती है दोस्तों, जो स्टेप्स कहलाती है। अगर कभी आपसे क्वेश्चन ऐसा पूछ लिया जाए कि सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है, तो फिर वो कहलाती है फीमर, जो कि मानव की जांघ की हड्डी है। इसे थाई बोन या फीमर बोन के नाम से जाना जाता है। तो ह्यूमन बॉडी की सबसे छोटी हड्डी स्टेप्स, सबसे बड़ी हड्डी फीमर। आगे आते हैं, 2020-21 में इंडियन सुपर लीग सीजन कहां पर आयोजित किया गया? इंडियन सुपर लीग 2020-21 में गोवा में आयोजित किया गया था और इस सीजन का खिताब मुंबई सिटी ने जीता था, जो कि पहली बार इसकी चैंपियन बनी है। मुंबई सिटी ने फाइनल में एटी के मोहन बागान को हराया था और ये खिताब अपने नाम किया था। इसका आयोजन गोवा में किया गया था। अंचार झील भारत के किस राज्य में स्थित है? यह भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। इसके अलावा देखिए, मैंने आपको पहले बताया था कि नाग या नागिन नाम की कोई भी झील पूछी जाए तो आप आंख बंद करके जम्मू कश्मीर लगा देना। 90% संभावना है कि ऐसी झील जिनके नाम में नाग या नागिन आते हैं वो जम्मू कश्मीर में ही मिलेगी। यहाँ पर अंचार झील के बारे में पूछा गया है, ये झील जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस वंश की स्थापना पुष्यभूति द्वारा की गई थी जिसकी राजधानी थानेश्वर थी? तो देखिए, इस वंश का पूरा नाम पुष्यभूति वर्धन वंश है, लेकिन एग्जाम में हमें पुष्यभूति मेंशन नहीं किया गया था, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा वर्धन वंश। वर्धन वंश की स्थापना पुष्यभूति ने की थी। छठवीं सातवीं शताब्दी में इस वंश ने उत्तर भारत पर शासन किया था। इसी वंश का एक बहुत ही महत्वपूर्ण शासक था जिसका नाम था हर्षवर्धन। इसे याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि इसी के शासनकाल में चीनी यात्री हेनसांग भारत आया था। तो ये भी एक फैक्ट है जो कि हमसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। उन्नीस सौ बासठ के एशियाई गेम्स के फुटबॉल खिलाड़ी जिनका हाल ही में निधन हुआ है, तो 2020 में देखिए चुन्नी गोस्वामी का निधन हुआ है दोस्तों, जो कि 1962 में एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता टीम के कप्तान थे। ये भारत के एक बहुत ही प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी थे जिनका 2020 में निधन हो गया है। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 का खिताब किसने जीता? 2019 में विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप का खिताब पीवी सिंधु ने जीता था। इन्होंने फाइनल में जापान की नोजोमी ओकुहारा को हराया था और जापान को हराकर इन्होंने ये खिताब अपने नाम किया था। हाल ही में देखिए 2020 के टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने बैडमिंटन में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। इसके बाद देखिए एक क्वेश्चन इतिहास में दर्शन से पूछा गया है कि वैशेषिक दर्शन के लेखक कौन हैं।
तो यहाँ पर वैशेषिक दर्शन के लेखक हैं कणाद। कणाद कश्यप को वैशेषिक दर्शन का प्रतिपादक माना जाता है। इसके अलावा अगर आपसे सांख्य दर्शन पूछा जाए तो सांख्य दर्शन के प्रतिपादक है कपिल मुनि, योग दर्शन के हैं पतंजलि, न्याय दर्शन के हैं गौतम। इन तीनों को भी याद रखिएगा। अगर वैशेषिक पूछा गया है तो इन तीनों फैक्ट को भी आप याद कर लीजिएगा। मुंशी प्रेमचंद्र का मूल नाम क्या था? तो मुंशी प्रेमचंद्र जो कि भारत के एक बहुत प्रसिद्ध साहित्यकार थे दोस्तों, इनका ओरिजिनल नाम था धनपत राय श्रीवास्तव। मुंशी प्रेमचंद्र की रचनाएं बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। गोदान, रंगभूमि, कर्मभूमि, ये सभी मुंशी प्रेमचंद्र की रचनाएं हैं। वंदे मातरम के लेखक कौन हैं? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। वंदे मातरम क्योंकि हमारा राष्ट्रीय गीत है दोस्तों, आप सभी को पता है। इसके लेखक है बंकिम चंद्र चटर्जी और इनकी ये जो रचना है आनंद मठ से ली गई है। ये भी एक फैक्ट है, नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का मुख्यालय स्कॉटलैंड में स्थित है। स्कॉटलैंड में इसकी स्थापना 1924 में की गई थी। देखिए, पूर्व की एग्जाम में इसके अध्यक्ष भी पूछे गए थे, तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के वर्तमान में अध्यक्ष हैं नरेंद्र बत्रा। इसका मुख्यालय स्कॉटलैंड में है और इसकी स्थापना 1924 में की गई थी। क्लियर? आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है दोस्तों। Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर आपके लिए advance maths, English, MP GK, computer और रीजनिंग का फुल कोर्स अवेलेबल है। आप Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर जाकर इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। इन सभी कोर्सेज में कंटेंट को बहुत ही डेप्थ में समझाया गया है दोस्तों, जो कि आने वाली सभी एग्जाम में, चाहे वो स्टेट की हो या फिर सेंट्रल की हो, आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। तो बिना देर किए आप Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर जाकर इन कोर्सेज को ज्वाइन कर लीजिए। ओके, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। एक क्वेश्चन यहाँ पर हमसे टनल से पूछा गया है। दस हजार फीट से अधिक ऊंचाई पर स्थित दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग किस राज्य में स्थित है? तो आप सभी जानते हैं कि यह हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित रोहतांग टनल, जिसे अटल टनल के नाम से भी जाना जाता है, 9.02 किलोमीटर लंबी है दोस्तों। यह विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग है। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहाँ से होता है? पूर्वोत्तर भारत में बहने वाली ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में कैलाश मानसरोवर से निकलती है और दक्षिण की ओर बहते हुए तिब्बत के बाद भारत में अरुणाचल प्रदेश राज्य से इंटर होती है। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। आर्टिकल 21 ए किससे संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये तो आना ही था।
भारत का जो मूल संविधान है उसमें आर्टिकल 21 ए का कोई उल्लेख नहीं किया गया था, लेकिन देखिए छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा 2002 में आर्टिकल 21 ए जोड़ा गया और इसके तहत 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकार के रूप में दे दिया गया। तो संविधान के आर्टिकल 21 ए में शिक्षा के अधिकार का उल्लेख किया गया है। त्रिपुरा राज्य का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? अब ये क्वेश्चन देखिए थोड़ा सा आउटर पूछा गया है, क्योंकि अगर ऐसे सभी राज्यों के स्थापना दिवस याद करने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। फिर भी अब एग्जाम में पूछा गया है तो याद कर लीजिए कि त्रिपुरा राज्य का स्थापना दिवस 21 जनवरी को मनाया जाता है। 21 जनवरी 1972 को त्रिपुरा राज्य को मान्यता दी गई थी। लद्दाख की भाषा, संस्कृति और भूमि की रक्षा के लिए जनवरी 2021 में गठित समिति के अध्यक्ष कौन थे? देखिए लद्दाख के लिए बनाई गई ये जो समिति थी, जो कि लद्दाख में उनकी भाषा, संस्कृति और भूमि की रक्षा के लिए बनाई गई थी, इसका अध्यक्ष गृह राज्य मंत्री जी किशन रेड्डी को बनाया गया था। यहाँ पर एक क्वेश्चन संस्कृति से पूछा गया है, पोंगल कब मनाया जाता है? तो ये दक्षिण भारत का एक त्योहार है जो कि मकर संक्रांति पर मनाया जाता है। अगर मंथ पूछा जाए तो मकर संक्रांति कब आती है दोस्तों? जनवरी माह में। अकबर की शासन पद्धति किस शासक से प्रेरित थी? अकबर जो कि मुगल वंश का तीसरा शासक था, इसने अपने शासन में शेरशाह सूरी के प्रशासन को फॉलो किया था, क्योंकि शेरशाह सूरी जो कि मध्यकालीन भारत का एक राजा था, इसकी नीतियां प्रशासन में बहुत ज़्यादा सफल थी, तो इसी को कॉपी करके अकबर ने भी अपनी शासन पद्धति को बहाल किया था। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारत सभा की स्थापना कब की गई? तो इतिहास में भारत के दो उदारवादी नेता थे, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस। इन दोनों ने मिलकर देखिए भारत के लोगों में राजनीतिक चेतना का विकास करने के लिए 1876 में भारत सभा की स्थापना की थी। लाइट ऑफ एशिया पुस्तक के लेखक कौन है? लाइट ऑफ एशिया पुस्तक जो कि महात्मा बुद्ध से संबंधित है, एडविन अर्नोल्ड ने लिखी है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जाता कि लाइट ऑफ एशिया किसे कहा जाता है, तो एशिया का ज्योति पुंज गौतम बुद्ध को माना जाता है। क्योंकि ये पुस्तक गौतम बुद्ध से रिलेटेड है, इसीलिए इसका नाम रखा गया है लाइट ऑफ एशिया, जिसके लेखक एडविन अर्नोल्ड है। आगे देखिए, जनवरी 2021 में नीति आयोग द्वारा जारी भारत नवाचार सूचकांक 2020 में किसे पहली रैंकिंग दी गई है? तो ये राज्य है दोस्तों कर्नाटक। भारत नवाचार सूचकांक 2020 जो कि नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया था, इसमें कर्नाटक पहले स्थान पर है।
वैज्ञानिक पद्धति से किसी पौधे या पशु की सही अनुकृति बनाना क्या कहलाता है? तो ये पद्धति कहलाती है क्लोनिंग। क्लोनिंग जो है वो अलैंगिक विधि से एक जीव से दूसरा जीव बनाने की विधि है। इस विधि से देखिए उत्पादित जो क्लोन है वो अपने जनक के जैसा ही दिखाई देता है। मतलब उसके आनुवांशिक गुण ले लो या उसका शारीरिक रूप ले लो, वो उसी की तरह दिखेगा जिसका क्लोन जीव को बनाने के लिए यूज किया गया है। तो देखिए अगर क्लोनिंग को हम इन शॉर्ट एक्सप्लेन करें तो किसी जीव का प्रतिरूप बनाना ही क्लोनिंग कहलाती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the quest for equity in development पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक मनमोहन सिंह के द्वारा लिखी गई है, जो कि भारत के तेरहवें प्रधानमंत्री रह चुके हैं। बेम्बनाड झील भारत के किस राज्य में स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। बेम्बनाड झील भारत के केरल राज्य में स्थित है। इसी झील पर N H forty seven A स्थित है। लास्ट क्वेश्चन देखिए, झारखंड में प्रचलित जादो पटिया किस प्रकार की कला है? तो ये जो वर्ड है दो वर्ड को जोड़कर बनाया गया है, एक वर्ड है जादो और एक है पटिया। अब देखिए इसमें जादो का मतलब होता है चित्रकार और पटिया का मतलब होता है कागज या किसी भी कपड़े के टुकड़े को जोड़कर बनाई गई पट्टियां। तो वो जो पट्टियां बनाई गई है उस पर चित्रकारी करने की कला ही जादो पटिया के नाम से जानी जाती है। ये झारखंड में प्रचलित है और चित्रकला की एक विधि है। मुख्य रूप से ये जो चित्रकला है ये झारखंड और बिहार के सीमावर्ती क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा प्रचलित है। ओके, तो फ्रेंड्स ये ऐसे क्वेश्चन थे जो कि आज की शिफ्ट में हमसे पूछे गए थे। इसके अलावा देखिए कुछ क्वेश्चन यहाँ पर ऐसे भी हैं जो कल की तीसरी शिफ्ट में पूछे गए थे। ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि हमने कल के सेशन में डिस्कस नहीं किए थे, तो उन क्वेश्चन को आज हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया। उम्मीद करता हूँ आपको सभी फैक्ट और सभी क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। कल की एग्जाम के लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद।
Hello friends, welcome to Crazy GkTrick. मैं गौरव एक बार फिर आप सभी के सामने। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं शिफ्ट वन, शिफ्ट टू और शिफ्ट थ्री SSC CGL 17 अगस्त के Exam Analysis पर। जी हाँ दोस्तों, जहां पर मैं आपसे डिस्कस करूंगा रीजनिंग के ऑल इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों पर जो कि आज एग्जाम में पूछे गए थे और जितने हमें स्टूडेंट के जरिए मालूम पड़े हैं। क्लियर है? अभी तक दोस्तों आपने पंकज सर के थ्रू जीए, जीके और GS के क्वेश्चन यहाँ पर देखे। अब मैं आपको दोस्तों बताने जा रहा हूँ रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन और मेरे बाद दोस्तों फिर आपको Maths के बारे में निश्चित सर बताएंगे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरू करते हैं कि आज शिफ्ट वन, शिफ्ट टू और शिफ्ट थ्री में किस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिले, क्या लेवल रहा रीजनिंग के क्वेश्चनों का और कैसा था आज का पेपर। चलिए देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक हम बात करें टॉपिक की तो देखिए ये सभी टॉपिक जो है वो आपको एग्जाम में पूछे जा रहे हैं क्वेश्चन, बस उनका लेवल ऊपर नीचे थोड़ा कर देते हैं। देखिए जैसे आज क्वेश्चन पूछे गए दोस्तों एनालॉगी से, वेन डायग्राम के दो क्वेश्चन आए थे जिसमें एक मैथमेटिकल ऑपरेशन का भी क्वेश्चन था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद में डाइस से क्वेश्चन आया था दोस्तों, ठीक है, क्लोज डाइस से। यहाँ पर मीनिंगफुल अरेंजमेंट ऑफ वर्ड से क्वेश्चन आया हुआ है आज, मिरर इमेज से क्वेश्चन आया हुआ है, एम्बेडेड फिगर का क्वेश्चन आया था। एम्बेडेड फिगर का जो क्वेश्चन था वह थोड़ा सा डिफिकल्ट था क्योंकि उसे लेंदी बना दिया था, थोड़ा भरा भरा इमेज दिया था आज। चलिए पेयर्स ऑफ अल्फाबेट से एक क्वेश्चन पूछा गया था। काउंटिंग ऑफ फिगर से दोस्तों लगातार आपको ट्रायंगल के ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो जितने हो सके आप उतने ट्रायंगल पढ़ के जाएं तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। सिलॉक्स का देखा जाए दोस्तों तो आज सिलॉक्स से एक से दो क्वेश्चन देखने को मिले और दोनों तीनों शिफ्टों में थोड़े थोड़े से चेंजेस देखने को मिले। कहीं पर दोस्तों तीन कथन और तीन निष्कर्ष और कहीं कहीं पर चार कथन और तीन निष्कर्ष देखने को आज मिले। किसमें? सिलॉजिक्स में। सीरीज की बात की जाए यहाँ पर तो सीरीज के दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिले। कैलेंडर से क्वेश्चन आज नहीं देखने को मिला। कोडिंग डिकोडिंग के दोस्तों दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिले और क्लासिफिकेशन से भी क्वेश्चन देखने को यहाँ पर मिला। रही गई बात यहाँ पर किसकी, तो देखिए पेपर फोल्डिंग और पेपर कटिंग से भी क्वेश्चन पूछे गए दोस्तों आज, ठीक है। पेपर फोल्डिंग पेपर कटिंग से भी दोस्तों क्वेश्चन आया था। मिसिंग नंबर से दोस्तों आया था आज, मिसिंग नंबर से क्वेश्चन पूछे गए थे आज, जहाँ पर एक रिक्त स्थान पर आपको क्वेश्चन मार्क दे देते हैं और वहाँ पर क्या आएगा उसे हमें निकालना होता है। क्लियर है? चलिए तो यहाँ पर आज यदि पेपर देखें तीनों शिफ्टों का, तो तीनों शिफ्टों में जो रीजनिंग है थोड़ी सी लेंदी आई थी, मतलब हल्का सा टफ बनाया गया था पेपर को, ताकि आप उसमें थोड़ा सा ज़्यादा समय खर्च करें, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं आप सीधे क्वेश्चनों पर। आज जो क्वेश्चन हमें मिले हैं उन पर हम चर्चा करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से आज पहला क्वेश्चन जो है वो ट्रायंगल काउंटिंग से लिया गया है। दोस्तों ध्यान दीजिए, लगातार cgl में भी और सीएचएसएल में भी आपको ट्रायंगल काउंटिंग देखने को मिली थी, तो आप सभी से निवेदन है दोस्तों आप सभी ट्रायंगल काउंटिंग जरूर पढ़ के जाएं। देखिए यहाँ पर इसका आंसर कुछ 26 आ रहा था, आइए निकाल लेते हैं। यहाँ पर क्या करना है, कैसे निकालेंगे, one two three four five six seven eight. तो छोटे छोटे ट्रायंगल कितने हैं दोस्तों, आठ। उनमें हमें विकर्ण का मल्टीप्लाई करना है, विकर्ण कितने हैं, दो, तो क्या आ गए सोलह। सोलह तो यहाँ तक की वैल्यू हो गई, ठीक है। अब बचा कौन सा, ऊपर वाला हिस्सा, तो यहाँ पर काउंट कर लो, एक दो तीन और चार, सबको जोड़ दो, चार तीन सात और तीन दस, तो प्लस दस, तो ऐसे करके कितने आ रहे हैं दोस्तों, ट्वेंटी सिक्स ट्रायंगल आ रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्लासिफिकेशन से है। यहाँ पर इन चारों एलिमेंट में से कोई तीन एक समूह बना रहे हैं और कोई एक भिन्न है, उसे चुनना है, मतलब अलग करना है। देखिए कैसे अलग करेंगे, तो हमें इनका डिफरेंस लेते आना चाहिए। और यहाँ पर आपको यदि ए बी सी डी के नंबर अच्छे से याद होंगे दोस्तों तो आप इस क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब इन क्वेश्चनों को सॉल्व कैसे करना है, तो पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, पहले से दूसरे एलिमेंट के बीच में कितना गैप है उसको देख लेते हैं। तो देखिए डी से बी पर जा रहा है, मतलब क्या हो रहा है, घट रहा है, तो कितना घट रहा है, माइनस टू। आगे चेक करिए, के से आई ग्यारह से नौ पर गया मतलब कितना जुड़ा, सॉरी कितना घटा, माइनस टू। ठीक है, सत्रह से ऊपर गया मतलब कितना घटा, माइनस का टू। उसी प्रकार से डब्ल्यू से यू पर गया, डब्ल्यू का नंबर तेईस, यू का नंबर इक्कीस, मतलब कितना घटा, माइनस का टू। तो ये तो सभी में सेम है। चलिए अब अगला चेक करते हैं, दूसरे से तीसरे एलिमेंट की तरफ चलते हैं। ठीक है, तो बी से यदि मैं एफ पर जाऊंगा मतलब क्या होगा, प्लस का फोर, बोलिए क्लियर है। आई से एम पर जाऊंगा तो भी क्या होगा, प्लस का फोर। ओ से एस पर जाऊंगा तो भी क्या होगा, प्लस का फोर। और यू से जेड पर जाऊंगा तो दोस्तों यू का नंबर कितना, इक्कीस, और जेड का नंबर कितना, छब्बीस, मतलब यहाँ पर कितना जुड़ रहा है दोस्तों, पाँच जुड़ रहा है। ठीक है, यहाँ पर कितना ऐड हो रहा है, पाँच। बाकी सभी में कितना ऐड हो रहा है, फोर। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा अलग एलिमेंट कौन सा है, you, sorry W, you और जेड। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पर ये फोर्थ वाला एलिमेंट, यही वाला ऑप्शन सही होगा। क्लियर है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन जो है वो कथन निष्कर्ष से लिया गया है, या बोल सकते हैं स्टेटमेंट कंक्लूजन से या सिलोजिज्म से। तो देखिए कथन यहाँ पर तीन दिए हैं, निष्कर्ष यहाँ पर तीन दिए हैं, आइए इसे सॉल्व करते हैं। कुछ कॉपी प्रिंटर है, वेन डायग्राम बनाते हैं इसका। कुछ कॉपी जो है वह क्या है, प्रिंटर है, और कुछ कॉपी क्या है, रबर है। तो कुछ कॉपी क्या है, देखिए दोस्तों रबर है। आगे बढ़ते हैं, सभी रबर कैंपस है, सभी का सभी रबर काय में जाएगा दोस्तों, कैंपस में जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर कैंपस आ जाएगा। चलिए अब पढ़ते हैं आगे। कुछ रबर कॉपी है, तो देखिए यहाँ पर निष्कर्ष बोल रहा है कि कुछ जो रबर है वो कॉपी है, तो कैसा है, पहला वाला बिल्कुल सही है। ठीक है, कुछ रबर का हिस्सा काय में दिख रहा है, कॉपी में। अगला, कुछ प्रिंटर कैंपस है, तो देखिए कुछ प्रिंटर जो है वो कैंपस है, दिख रहा है क्या, प्रिंटर का रिंग यहाँ पर है, कैंपस का रिंग यहाँ पर है, आपस में कोई कनेक्शन नहीं है। तो पहला नियम हमारा क्या बोलता है, यदि कोई निष्कर्ष किसी भी एक डायग्राम से गलत हो तो उसे क्या कर दो, गलत कर दो। ठीक है, तो इसको गलत कर दिया हमने। चलिए अगला क्या बोल रहा है, कुछ कैंपस प्रिंटर हो सकते हैं। अब जहां पर लिख दिया हो सकते हैं, मतलब ये क्या पूछ रहा है, पॉसिबिलिटी पूछ रहा है। ये क्या पूछ रहा है दोस्तों, पॉसिबिलिटी मतलब संभावना, कि क्या एक केस ऐसा हो सकता है जहां पर कुछ कैंपस क्या हो जाए, प्रिंटर हो जाए। तो जी हाँ बिल्कुल हो सकता है। यदि हम कैंपस को कुछ इस प्रकार बना दें तो यहाँ पर क्या हो सकता है दोस्तों, आपका कुछ कैंपस प्रिंटर बन सकता है। तो ऐसी संभावना एक यहाँ पर है। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर पहला और निष्कर्ष तीसरा अनुसरण करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। यदि किसी कोड भाषा में पेम्पर को M B P R F P लिखा जाता है तो मेकर्स को क्या लिखा जाएगा। ठीक है, चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर पहले लिख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर मेन कोड हमारा पेम्पर। अब इसके नीचे इसका कोड लिख लेते हैं दोस्तों, क्या है इसका code, M B P R F और पी। ठीक है, चलिए अब चेंजेस क्या आ रहे हैं आइए उसे देखते हैं। ये हो गया हमारा मेन कंटेंट, ये हो गया उसका कोड। जैसे चेंजेस यहाँ पर आएंगे उसी को यहाँ पर अप्लाई करते हुए हमें किसका कोड निकालना है, मेकर्स का कोड निकालना है। ठीक है दोस्तों, चलिए तो देखिए P यहाँ पर आ चुका, M यहाँ पर आ चुका और A में क्या जुड़ गया, प्लस का वन।
ठीक है, तीन कैरेक्टर लिए, पहले और तीसरे को आपस में इंटरचेंज किया है और मिड वाले में प्लस वन किया है। आगे देखिए यही हो रहा है क्या, देखिए बात के तीन, पहला वाला एलिमेंट तीसरे पे, तीसरा वाला पहले पे और बीच वाले में क्या करना है, प्लस का वन। तो ई के बाद देखिए क्या आया है, एफ, मतलब यहाँ पर क्या हुआ है, प्लस वन। तो जैसा यहाँ पर हुआ है वैसा का वैसे सेम हमें यहाँ पर करना है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको निकाल लेते हैं। चलो, तो यहाँ पर क्या होगा, एम और के में इंटरचेंज होगा और एम एक जुड़ जाएगा, तो के यहाँ पर, एम एक जोड़ दो, बी, एम यहाँ पर। अगला भी ऐसे होगा, एस फिर इधर ई और बीच में क्या आएगा, आर में प्लस वन ऐड करना है, तो आर के बाद क्या आ गया, एस, यहाँ पर भी क्या आ गया, एस, और यहाँ पर क्या जाएगा, ई। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों मेकर्स का जो है कोड क्या होगा, K B M S S E. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन जो है वो डाइस से लिया गया है। एक पासे की दो स्थितियां नीचे दी गई हैं, चार अंक के विपरीत कौन सी संख्या होगी। अब देखिए यहाँ पर हमें जो है एक कॉमन ढूंढना है, तो देखिए दोनों पासों में एक कॉमन क्या है, पाँच। बोलिए क्लियर है, पाँच को अपन लिख लेते हैं ऊपर, ठीक है, या ऊपर ना भी लिखे तो देखिए हमारा जो पहला रूल है वह क्या बोलता है कि जो भी नंबर कॉमन होता है उसके विपरीत में कौन सा अंक आता है जो कि यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। तो देखिए यहाँ पर एक है, दो है, तीन है, चार नहीं है, पाँच दो बार है और छः है, तो क्या नहीं है, चार। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा आंसर आ चुका हमारे पहले रूल से, जिसे हमने क्या नाम दिया था, निकटवर्ती का नियम, क्लोजर रूल। ठीक है, तो चार के पीछे पाँच या पाँच के पीछे चार बोल सकते हैं। सवाल में क्या पूछा है, चार अंक के विपरीत क्या होगा, तो चार अंक के विपरीत दोस्तों क्या होगा, पाँच होगा। क्लियर है सभी को? चलिए नंबर सेट से दोस्तों आज दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिले। देखिए उनमें से एक क्वेश्चन हमें मिला है, आइए उसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर आपको बताना होता है इस प्रकार के आपको कुछ नंबर दिए होते हैं और उनमें रिलेशन बताना होता है आपको, और ऑप्शन दिए रहते हैं कि इनमें क्या रिलेशन है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर यदि ध्यान से देखा जाए तो पहली और दूसरी संख्या जो है वो दो डिजिट की है और तीसरी संख्या जो है वो कैसी है, तीन डिजिट की है। तो सीधी सी बात है कुछ मल्टीप्लाई या एडिशन करके ही इसको लेके आए होंगे। देखिए यहाँ पर लॉजिक क्या था, यदि मैं इन तीनों संख्याओं को यहाँ पर लिख लेता हूँ पंद्रह, सोलह और दो सौ इकहत्तर, इसको ए दे देता हूँ, इसको बी दे देता हूँ और इसको सी दे देता हूँ। यदि मैं यहाँ पर ए प्लस बी का स्क्वायर कर दूँ तो बराबर किसका जाएगा, सी के। देखिए कैसे, यदि यहाँ पर मैं पंद्रह इस फॉर्मूले में वैल्यू रख रहे हैं, मतलब इस रिलेशन में ए की वैल्यू पंद्रह, बी का स्क्वायर, बी का स्क्वायर सोलह का स्क्वायर कितना, दो सौ छप्पन। ठीक है, और दो सौ छप्पन में यदि आप पंद्रह जोड़ देंगे तो क्या जाएगा, दो सौ इकहत्तर। बोलिए क्लियर है। तो यहाँ पर दोस्तों इस नंबर सेट में यहाँ पर क्या रिलेशन लग रहा था, ए प्लस बी का स्क्वायर बराबर किसके आ रहा है, सी के आ रहा है। ठीक है, चलिए समझ में आया सभी को यहाँ पर रिलेशन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
चलिए फ्रेंड्स, देखिए अगला क्वेश्चन ब्लड रिलेशन से देखने को मिला हमें यहाँ पर एक एक महिला ने ग्राउंड में खेलते हुए एक लड़के की ओर इशारा करते हुए कहा कि वह मेरी दादी के इकलौते पुत्र का इकलौता दामाद है, तो वह महिला उस लड़के से किस प्रकार संबंधित है। देखिए दोस्तों, आइए इसको बना लेते हैं, थोड़ा इमेजिनेशन यहाँ पर करना होगा हमें। ग्राउंड में खेलता हुआ एक लड़के की तरफ एक महिला ने इशारा करते हुए कहा, तो आइए यहाँ पर बनाते हैं फीमेल और यहाँ पर बना लेते हैं मेल। ठीक है ना दोस्त, हम यहाँ पर सभी को बता देते हैं। फीमेल को दोस्तों हम बनाते हैं सर्कुलर बॉक्स में और मेल को बनाते हैं किसमें, स्क्वायर बॉक्स में या रेक्टेंगल बॉक्स में। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर एक लड़की ने एक लड़के की ओर इशारा करा और क्या कहा दोस्तों, वह मेरी दादी के। अब देखिए दादी मतलब कौन दोस्तों, पिता की माता, तो यहाँ पर इनके पिता और यहाँ पर कौन आ जाएंगे, इनकी माता। ठीक है, पिता की माता मतलब इस पर्सन की कौन हो गई, दादी हो गई। बोलिए क्लियर है। ठीक है, दादी के इकलौते पुत्र। अब दादी के इकलौते पुत्र कौन, उनके खुद के पिता का इकलौता दामाद है। अब घर में इकलौता दामाद कब आता है दोस्तों, जब लड़की कितनी हो, केवल एक। ठीक है, या इकलौती बहू कब आती है, जब लड़का कितना हो, केवल एक। परंतु यहाँ पर हमें क्या दिया है सवाल में, इकलौता दामाद है। तो इकलौता दामाद दोस्तों कब आएगा, जब लड़की कितनी हो, एक। मतलब ये इनके पिता की खुद एक लड़की है और इन्हीं की शादी हुई है और ये जो लड़का है ये कौन है, इनके पिताजी का इकलौता दामाद है। समझ में आया सभी को दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन समझ में आ रहा है। चलिए यहाँ पर इकलौता बोला है इसलिए दोस्तों इसी लड़की की शादी इस लड़के से होगी। क्लियर है, क्या पूछा है, तो वह महिला उस लड़के से किस प्रकार संबंधित है, मतलब ये जो फीमेल है इस लड़के से किस प्रकार संबंधित है, तो क्या लग रही है दोस्तों, पत्नी लग रही है। क्या लग रही है, पत्नी। क्लियर है, ये क्या होंगे इनके पति और ये क्या होंगी, पत्नी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन दिया है दोस्तों एनालॉजी से, जिस प्रकार से शिखर धवन का संबंध क्रिकेट से है उसी प्रकार से मैरी कॉम का संबंध किससे होगा, तो सभी को पता है ये तो बॉक्सिंग से। ठीक है, जिस प्रकार से शिखर धवन संबंधित है किससे, क्रिकेट से, उसी प्रकार से मैरी कॉम संबंधित है किससे दोस्तों, बॉक्सिंग से। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, जिस प्रकार से I am related to 250, मतलब जिस प्रकार से बोल सकते हैं I am का संबंध जो है 250 से है, उसी प्रकार से एन आर का संबंध होगा। अब देखिए दोस्तों आई और एम, मैंने आपको बहुत बार बताया दोस्तों पढ़ाते समय कि जब भी अल्फ़ाबेट को किसी नंबर के रूप में लिख दिया जाए तो आप उन अल्फ़ाबेटों के नंबरों को लिख लीजिए और वहीं से कुछ ना कुछ लॉजिक लगा के आप आंसर लेके आ सकते हैं ये वाला। अब देखिए दोस्तों आई का नंबर होता है 9, एम का नंबर होता है 13। अब इन दोनों से हम 250 कैसे लेके आ सकते हैं, तो देखिए यदि मैं 9 का स्क्वायर कर दूं तो कितना होता है 81, बोलिए क्लियर है। और यदि मैं 13 का स्क्वायर कर दूं, ठीक है, 13 स्क्वायर कितना दोस्तों 169, और इन दोनों को ऐड कर लो तो देखिए 9 और एक 10, शून्य हाथ के आ गए 8 से 14 और एक 15, 5 हाथ के आ गए और ये 250। ठीक है, मतलब क्या हो रहा है, जो भी हमें कैरेक्टर दिए हैं उन दोनों का स्क्वायर करके उनको ऐड कर दिया।
तो यहाँ पर हमें आंसर किसका निकालना है दोस्तों, एन और आर का। तो दोस्तों यहाँ पर हमें नंबर याद होना चाहिए तो हम जल्दी से जल्दी आंसर निकाल सकते हैं। तो देखिए एन का नंबर कितना होता है चौदह, तो चौदह का स्क्वायर प्लस यहाँ पर अठारह का स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए चौदह का स्क्वायर कितना वन नाइन्टी सिक्स, यहाँ पर लिख लेते हैं वन नाइन्टी सिक्स, और अठारह का स्क्वायर कितना दोस्तों, तो तीन सौ चौबीस। चलिए जोड़ दीजिए दस, दस और दो बारह के दो हाथ के आ गए एक, ठीक है, और यहाँ पर कितना हो जाएगा ये पाँच, पाँच सौ बीस। तो एन आर का संबंध किससे होगा दोस्तों, पाँच सौ बीस से। जिस प्रकार से I am का संबंध किससे है दोस्तों, दो सौ पचास से, उसी प्रकार से एन आर का संबंध किससे होगा, पाँच सौ बीस से, मतलब फाइव ट्वेंटी से। क्लियर है सभी को इतना? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन सा आरेख करदाता, भाई और पिता के बीच के संबंध को दर्शाता है? तो देखिए यहाँ पर आपको फिर चार डायग्राम बने हुए दिए होंगे, तो उनमें से कौन सा डायग्राम एक सही था? तो देखिए यहाँ पर भाई और यहाँ पर पिता। तो देखिए कुछ भाई क्या होते हैं, पिता होते हैं, और कुछ पिता क्या होते हैं, भाई होते हैं, और ये दोनों के दोनों ही क्या होते हैं, करदाता। तो इस प्रकार का कुछ डायग्राम बनेगा जो कि इन तीनों के बीच के संबंध को सही से दर्शाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन जो है दोस्तों, पेयर्स ऑफ अल्फाबेट से शब्द अभिरुचि में अक्षरों के कितने युग्म उपस्थित है? अब आपको मैंने दोस्तों ये पहले भी काउंट करना सिखाया हुआ है, आइए काउंट कर लेते हैं। अभिरुचि, ठीक है, अभिरुचि में कितने पेयर है, आइए काउंट करते हैं। ए बी पहला pair, A B C D E F G H, H बोल रहे हैं और एच आ रहा है, मतलब पेयर बन गया यहाँ पर कितना, दूसरा, और आई भी बनेगा, तो कितने हो गए तीन। क्लियर है? अब बी से चेक करते हैं, ए के लेफ्ट में तो कोई है ही नहीं, तो बी के बाद में B C D E F G H, तो बी से एच भी बनेगा, तो कितना नंबर, नंबर चार, और आई भी बनेगा, कितना नंबर, नंबर पाँच। बी के लेफ्ट में चेक करो, बी सी, आगे चेक करिए एच आई, कितने हो गए दोस्तों, छः, ठीक है। एच आई के बारे में चेक करते हैं, H I J K L M N, H I J, ठीक है, I J K L M N, I J K L. R से चेक करिए, R S T U V, R S T U V नहीं बना, U V W X, U V W X Y Z. आगे चेक करते हैं, C D E, C D E F G H I, H I, अगला क्या बनेगा, एच आई, ठीक है। तो यहाँ पर कितना हो गया ये नंबर सात। H I, H I J K L M N O, I J K L M N O P Q, ठीक है, मतलब P, I J K L M N O P Q, ठीक है। तो यहाँ पर अभिरुचि में दोस्तों अक्षरों के कितने पेयर उपस्थित है, तो सात पेयर उपस्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, क्लासिफिकेशन से पहाड़ी, घाटी, नदी और बांध, चार में से कोई तीन एक समूह बनाते हैं और कोई एक भिन्न है। अब देखिए यहाँ पर पहाड़ी है, घाटी है, नदी है और बांध है। तो देखिए पहाड़ी, घाटी और नदी ये तीनों क्या होते हैं, प्राकृतिक होते हैं, और बांध जो होता है वो कैसा होता है, मानव निर्मित होता है या बोल सकते हैं मैन मेड होता है। इसलिए यहाँ पर दोस्तों अलग क्या होगा हमारा आंसर, बांध। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर डिक्शनरी ऑर्डर से लिया गया है या बोल सकते हैं मीनिंगफुल अरेंजमेंट ऑफ वर्ड से लिया गया है। इसका प्रकार का भी एक क्वेश्चन दोस्तों आज देखने को मिला था। डिक्शनरी ऑर्डर पे बेसिस जो है क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। देखिए यहाँ पर हमें वर्ड दिए हैं क्लॉक, क्लिक, क्लैरिटी और क्लस्टर। अब देखिए सभी में सी एल मतलब स्टार्टिंग के दो कैरेक्टर, सी एल यहाँ पर भी है, सी एल यहाँ पर भी है, सी एल यहाँ पर भी है और सी एल यहाँ पर भी है। अब हमें आगे तीसरे कैरेक्टर से चेक करना है कि पहले कौन सा वर्ड जो है वो आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए थर्ड नंबर पे क्या है ओ, यहाँ पर थर्ड नंबर पे क्या है आई, यहाँ पर थर्ड नंबर पे क्या है ए और यहाँ पर थर्ड नंबर में क्या है यू. सीधी सी बात है, तो यहाँ पर देखिए ए है, आई है, ओ है और यू है, इसी ऑर्डर में जमेगा। तो देखिए थ्री, फिर क्या आएगा नंबर टू, फिर क्या आएगा नंबर वन और फिर क्या आएगा नंबर फोर। ठीक है, पहले जमेगा ए, फिर आई, फिर ओ, फिर यू, मतलब थ्री टू वन फोर, यही होगा इसका सही सीक्वेंस। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्नलिखित आरेख का अध्ययन करें और उस क्षेत्र की पहचान करें जो उन अवसर पुरुषों का प्रतिनिधित्व करता है जो कि शिक्षित हैं। देखिए अब यहाँ पर आज जो वेन डायग्राम एक देखने को मिला था वो कुछ इस प्रकार का था, जहाँ पर आपको दोस्तों नंबरों के थ्रू जो है कोडिंग करके यहाँ पर दिया था। ठीक है, और आपको यहाँ पर बताना था कि वह नंबर क्या है। जैसे यहाँ पर दिया एक, इसको दिया दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों कौन सा नंबर जो है एक, वह इन तीनों के रिलेशन को बता रहा है, मतलब अफसर भी होना चाहिए, पुरुष भी होना चाहिए और शिक्षित भी होना चाहिए। मतलब यहाँ पर एक रिंग आप ले लो अफसर का, एक रिंग ले लो आप यहाँ पर पुरुषों का, और एक रिंग ले लो तीसरा वाला आप यहाँ पर शिक्षित लोगों का, है ना। चलिए तो यहाँ पर देखिए हमसे क्या पूछा है, आरेख का अध्ययन करना है और बताना है कि उस क्षेत्र की पहचान करना है जो अवसर पुरुषों का प्रतिनिधित्व करता है, जो क्या है शिक्षित है। मतलब अफसर भी होना चाहिए, पुरुष भी होना चाहिए और शिक्षित भी होना चाहिए। तो तीनों का कॉमन नंबर दोस्तों यहाँ पर क्या आ रहा है, तो तीनों का कॉमन नंबर आ रहा है नंबर फोर। तो यही होगा यहाँ पर आंसर। तो इस प्रकार का क्वेश्चन देखने को मिला था दोस्तों आज एक। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है मिसिंग नंबर का, उसे भी देख लेते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों दी गई आकृति में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। यह इस प्रकार का दोस्तों आज सवाल देखने को मिला था मिसिंग नंबर का, जहां पर सवाल थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल का दिया गया था। देखिए यहाँ पर क्या दिया है छब्बीस, फिर यहाँ पर क्या दिया है बाईस, फिर आठ। दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया है यहाँ पर जो आप मिसिंग नंबर है इस प्रकार के, इनको आप कॉलम वाइज भी सॉल्व कर सकते हैं और रो वाइज भी सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर क्या लॉजिक लग रहा है, किस प्रकार से क्वेश्चन ये सॉल्व होगा, आइए समझते हैं। यहाँ पर देखिए ध्यान से कॉलम वन में छब्बीस, बाईस और आठ, ये तीनों संख्याएं दोस्तों किससे डिवाइड हो सकती है, दो से। बोलिए क्लियर है। ठीक है, तो कॉलम वन में यदि हमने दो का डिवाइड दिया है तो कॉलम टू में मैं क्या करूंगा, दो का मल्टीप्लीकेशन।
चलिए बस तो आ जाएगा आंसर। देखिए यहाँ पर काट दीजिए इसको तो कितना आ गया तेरह, और तेरह में इंटू कितना करना है चार का, तेरह चौक कितना हो गया बावन। बोलिए क्लियर है। तेरह में फोर का मल्टीप्लाई किया मतलब चार का, तो तेरह चौक बावन हो गया। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर दो से बाईस को काट दो कितना आ गया ग्यारह, और यहाँ पर दो का मल्टीप्लाई मतलब छः, तो ग्यारह छंगे कितना हो गया दोस्तों छाछठ। क्लियर है। उसी प्रकार से यहाँ पर दो से काट दो किसको आठ को, तो कितना आ गया चार, और यहाँ पर ग्यारह दूना कितना हो गया दोस्तों बाईस। ठीक है, और बाईस चौक कितना हो गया अठासी। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा एटी एट। क्लियर है सभी को, समझ में आया। चलिए तो दोस्तों मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद। और अब आपको निशित सर बताएंगे Maths के बारे में।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम Nishit and welcome to Crazy GkTrick। तो दोस्तों आज है 17 अगस्त और आज करने वाले हैं हम SSC CGL 17 अगस्त के तीनों शिफ्ट की एनालिसिस, यानी फर्स्ट शिफ्ट कैसी थी, सेकंड शिफ्ट कैसी थी और थर्ड शिफ्ट कैसी थी। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट शिफ्ट मैं बोलूँगा ईजी थी, ईजी थी, कुछ भी नया क्वेश्चन नहीं था यहाँ पर, कोई भी बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग क्वेश्चन नहीं था। Second shift was moderate, easy to moderate, यहाँ पर भी कुछ नया क्वेश्चन नहीं था, बट जो भी था थोड़े से अच्छे लेवल पर था। न्यूमेरिकल वैल्यूज ऐसी ली गई थी जो थोड़ी से कैलकुलेशन में दिक्कत देती। And again third shift more और लेस ईजी साइड ही बोलूँगा मैं, ईजी टू मॉडरेट में ज़्यादा ईजी तरफ था। तो यहाँ पर ये जो पेपर है काफ़ी बैलेंस्ड पेपर आया हुआ है। अब हम देखने वाले हैं Maths की एनालिसिस। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज की शिफ्ट में हमें कौन-कौन से क्वेश्चन मिले हैं। तो देखिए आज का पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, if sine A equals to one by two then tan A minus cot A upon under root one plus cosec A. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है आपको यहाँ पर। आपको यहाँ पर बस ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लेना है, ठीक है। इसमें हमें पता है साइन का मतलब क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, ठीक है। परपेंडिकुलर वन है, इसे मैं वन बोल देता हूँ, हाइपोटेनस टू है, तो यहाँ पर बेस कितना हो जाएगा रूट थ्री। पाइथागोरस थ्योरम हम सभी को पता है कैसे लगाते हैं। चलिए यहाँ से ही रूट थ्री आ गया। अब tan A cos cot A cosec A की वैल्यू निकालनी कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं। टेन का मतलब क्या होता है, टेन का मतलब होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ये क्या हो जाएगा one by root three minus ये हो जाएगा root three upon one upon root three into one plus cosec A का मतलब क्या होगा, तो कोसेक ए का मतलब होगा हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर। बोलिए क्लियर है। तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू अपॉन वन। तो बस इतना सा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा यहाँ पर। ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा one minus three equals to minus two upon root three upon यहाँ पर है रूट थ्री और यहाँ कितना हो जाएगा थ्री बाई टू। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई। ये तीन नीचे आ जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, तो ये आ जाएगा minus four upon three into three is nine. ये हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। तो I think आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से इसे सॉल्व करना है। यहाँ पर कुछ हो सकता है साइंस चेंज हो, यहाँ पर प्लस लगा हो या यहाँ पर माइनस लगा हो, मोर और लेस क्वेश्चन यही था।
अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन हम पिछले शिफ्ट में भी देख चुके हैं, यानी कल की शिफ्ट में भी देख चुके हैं, ऐसा ही क्वेश्चन था। तो चलिए मैं चाहूँगा कि आप इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताएं कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, अगर आप चाहते हैं इसका सॉल्यूशन तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो भी देख सकते हैं, कल के शिफ्ट का एनालिसिस वहाँ पर मैंने आपको करके बताया है इसे, तो आप इसे एज अ प्रैक्टिस क्वेश्चन ले सकते हैं। तो इसे सॉल्व करके बताइएगा कमेंट बॉक्स में, मैं आपके आंसर का वेट करूंगा। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या क्वेश्चन हमें देखने मिले हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, in triangle ABC the side AB and AC are extended, the extended point P on AB and point Q on AC touches a circle with center O. If AB equals to 5 cm, AC equals to 7 cm and BC equals to 6 cm, the find the length of AQ. आपसे बोला है कि एक ट्रायंगल है, ठीक है, ये सपोज एक ट्रायंगल है, इसमें मैं नाम दे देता हूं A B C। आपको AB और AC को एक्सटेंड करना है, यानी एक तरीके से AC और AB को बढ़ाना है, कहां तक, पॉइंट P और Q तक। और यहां पर है एक सर्कल, यहां पर क्या है, एक सर्कल है, इस सर्कल का सेंटर यहां पर कहीं है O। यहां तक ये है सपोज पॉइंट P और यहां पर ये है पॉइंट Q। अच्छा, AC पर Q है, AB पर P है, ठीक है। तो अब देखिए आपसे क्या क्या बताया हुआ है, आपसे बोला है AB ये 5 सेंटीमीटर दिया हुआ है, AC, AC यानी ये वाली लेंथ 7 सेंटीमीटर दी हुई है, और BC ये लेंथ आपको कितनी दी हुई है, टोटल 6 सेंटीमीटर की। बोलिए यहां तक आपको समझ में आ गया। अब आपसे बोला है AP की वैल्यू निकालने को। अब देखिए AP बोले या AQ बोले, बात तो एक ही है, क्योंकि हमें पता है कि अगर ये एक सर्कल है और ये सर्कल के बाहर एक पॉइंट है तो ये जो पूरी AQ है और AP है ये टेंजेंट है, और सर्कल से किसी भी दो पॉइंट पर से आप अगर टेंजेंट बनाते हैं एक पॉइंट के लिए तो इसकी लेंथ और इसकी लेंथ बराबर होती है, सही है। ये लेंथ कितनी होगी, अगेन वही कंसेप्ट था, यहाँ पर हमें देखना होगा कि इसकी लेंथ कितनी होगी, ये AQ और AP की, तो मैं बोलूँगा AQ plus AP equals to इस पूरे ट्रायंगल के जितने भी साइड्स हैं उनका सम, यानी seven plus six plus five, तो ये हो जाएगा 18। और आपको पता होगा कि ये दोनों भी तो इक्वल हैं, तो मैं इसे ट्वाइस ऑफ AQ बोल दूंगा, तो AQ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 9 सेंटीमीटर। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई। थोड़ा और डिटेल में समझना है तो कोर्स ज्वाइन करिए एडवांस Maths का, वहाँ पर मैंने काफ़ी डिटेल में बताया हुआ है। यहाँ पर इसको रफ के लिए ऐसा समझ लीजिए कि ये भी तो एक पॉइंट है जो कि सर्कल के बाहर है, ये एक टेंजेंट है और ये एक टेंजेंट है, इनकी लेंथ भी बराबर होगी। यहाँ पर ये और ये भी दो टेंजेंट है, इनकी लेंथ भी आपस में बराबर होगी। तो कुल मिलाकर ये वाली साइड यहाँ आ जाएगी और ये वाली साइड यहाँ आ जाएगी। तो यहाँ पर मुझे इन सब का सम, यानी इस साइड और इस साइड और इस साइड का सम यहाँ से लेके यहाँ तक का और यहाँ से लेके यहाँ तक के सम के बराबर होगा, क्योंकि ये अब यहाँ पर ना कनेक्ट होके आगे कनेक्ट हो रही हैं, तो बस समेशन बराबर रहेगा, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा आपका।
तो अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, an article is sold for six forty rupees at fifteen percent loss on selling price, what will be the profit in rupees when the article is sold for 15% profit on cost price। कहने का मतलब ये कि ये जो 15% का लॉस है, ये जो 15% का लॉस है ये कब हुआ? जब आपने लॉस सेलिंग प्राइस पर निकाला, यानी लॉस अपॉन एसपी किया, लॉस अपॉन एसपी किया तब आपको ये मिला है, यानी ये हो जाएगा 15 अपॉन हंड्रेड के बराबर। बात समझ में आ गई? यानी अगर सेलिंग प्राइस सौ रुपए है तो लॉस कितना है? पंद्रह रुपए का है। यहां तक मेरे ख्याल से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए अब यहां पर मुझे क्या पता है कि ये है सेलिंग प्राइस, यानी अगर इतने की वैल्यू, अगर इसकी वैल्यू सौ की वैल्यू सिक्स फोर्टी है, सिक्स फोर्टी है तो मुझे लॉस कितना मिलेगा? यानी सौ की वैल्यू अगर सिक्स फोर्टी है तो पंद्रह की वैल्यू कितनी होगी? बस इतना सा बात है। चलिए इसे हम निकाल लेते हैं, कितना आएगा? तो ये आ जाएगा नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स, यानी बेसिकली मुझे 96 का लॉस हुआ है तो मुझे इसमें 96 जोड़ना पड़ेगा, यानी 640 प्लस 96 रुपीज, ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा 736। क्लियर? अब मुझे यहां पर ये क्या पता चला? ये मुझे चला इसके एक्चुअल कॉस्ट प्राइस। ठीक है, अब ये मेरी सीपी है और मुझे इस पर चाहिए 15% का प्रॉफिट, तो मैं इसका 15% निकालूंगा, इसी में जोड़ दूंगा तो मुझे मिल जाएगा इसका 15% का प्रॉफिट, और जोड़ने के बाद मुझे मिलेगा eight twenty point six four rupees. बोलिए क्लियर? यहाँ तक I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। If cot A plus B equals to one by root three and cos A minus B equals to root three upon two, तो इसकी वैल्यू निकालनी है। अब पहले तो मुझे ये बताइए कि कॉस की कौन सी वैल्यू पर ये रूट थ्री बाई टू होता है। तो देखिए हमने बचपन से वो चार्ट पढ़ा है ना, जहां पर वैल्यूज कहाँ से शुरू होती है, साइन की वैल्यू शुरू होती है कहाँ से, ये होती है जीरो से, जीरो के बाद ये होता है वन बाई टू, फिर वन बाई रूट टू, फिर रूट थ्री बाई टू, फिर वन। बोलिए क्लियर? तो ये क्या हो गया, ये जीरो हो गया, ये थर्टी हो गया, ये फोर्टी फाइव हो गया, ये सिक्सटी हो गया, और ये कितना हो गया, नाइन्टी हो गया, है कि नहीं? ये हमको याद है बचपन से। चलिए तो यहाँ पर basically cos A minus B की किस वैल्यू पर रूट थ्री बाई टू आएगा, तो कॉस के केस में जस्ट पलट देते हैं तो ये रूट थ्री बाई टू यहाँ आता है और ये थर्टी डिग्री पर होता है। यानी मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ कि ये जो ए माइनस बी है इसकी वैल्यू ए माइनस बी की वैल्यू कितनी है, ये है थर्टी डिग्री। बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर लिखा है cot A plus B, cot A plus B किस वैल्यू पर ये A plus B root three होता है, तो मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पर अगर इसका एडिशन होगा तो ये सिक्सटी डिग्री पर होगा। ठीक है, ए प्लस बी।
I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। तो अब इन दो इक्वेशंस के जरिए हम ए और बी की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो ए कितना आएगा, तो इन दोनों को ऐड करके हाफ कर देंगे तो ए की वैल्यू मिलेगी 45 डिग्री। बोलिए क्लियर है? तो बी की वैल्यू कितनी मिलेगी, ये 15 डिग्री मिलेगी। तो हम बस मुझे यहाँ पर इसको पुट करना है। 45 इंटू थ्री ये कितना हो जाएगा 135 माइनस टू इंटू बी यानी 30, तो आंसर कितना हो जाएगा 105 डिग्री या 105। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, if a sum of money amounts इतना in 15% simple interest in 2 years, find the compound interest on the same sum for 1 year at same rate interest compounded half yearly. आपसे बोला है कि कुछ पैसा इतना रुपए हो जाता है कब, जब आप 15% के हिसाब से सिंपल इंटरेस्ट लगाते हो 2 साल तक। तो देखिए सिंपल इंटरेस्ट का तो हिसाब ही सिंपल है, 15 दूनी 30, यानी ये जो पैसा है ये एक्चुअली प्रिंसिपल के साथ उसका 30% मिलकर बना है। यानी मैं बोल सकता हूँ कि ये जो 13,650 रुपए है ये बेसिकली क्या है, ये है प्रिंसिपल का 130%। बोलिए क्लियर है, यहाँ तक आपको बात समझ में आ चुकी होगी। चलिए अब मैं यहाँ से क्या करूँगा, मैं यहाँ से प्रिंसिपल निकाल लूँगा। तो ये 130 से डिवाइड होगा, 100 से मल्टीप्लाई होगा, परसेंटेज हटाऊंगा, अपॉन में 100 लगेगा। तो यहाँ से इसे क्रॉस मल्टीप्लाई में कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आंसर कितना आ जाएगा, तो ये आंसर आ जाएगा 10,500। यानी जो मेरा प्रिंसिपल था वो कितना था, वो था 10,500 का। अब आपसे बोला है find the compound interest on the same sum for 1 year at same rate of interest compounded half yearly, यानी आपको दस हज़ार पाँच सौ रुपये का दो, दो बार, हाफ ईयरली यानी दो बार साढ़े सात परसेंट के हिसाब से आपको निकालना पड़ेगा। बोलिए क्लियर है, एक साल की ही बात की गई है यहाँ से। चलिए तो हम यहाँ से सबसे पहले इसका कितना निकालेंगे, इसका हम निकाल लेते हैं साढ़े सात परसेंट। चलिए यहाँ से साढ़े सात परसेंट कितना आएगा, तो इसका साढ़े सात परसेंट आएगा seven eighty seven point five और यहाँ पर भी seven eighty seven point five आ जाएगा। अब अगेन इसका मुझे साढ़े सात परसेंट निकालना पड़ेगा क्योंकि यहाँ से इसका इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट भी तो मिलेगा, है कि नहीं। तो चलिए अब यहाँ से मैं इसका साढ़े सात परसेंट निकाल लेता हूँ। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी नाइन रुपीज़ के आसपास, डेसिमल में कुछ बहुत छोटा नंबर आएगा। तो यहाँ पर यह आ जाएगा और इन सबको ऐड करके मैं यहाँ पर बता दूंगा। तो यहाँ पर इन सबको ऐड करने का मतलब ये दोनों को भी ऐड करना पड़ेगा, सही है। चलिए इन दोनों को भी ऐड कर लेता हूँ, कितना आएगा, तो ये आ जाएगा पंद्रह सौ पचहत्तर, पंद्रह सौ पचहत्तर प्लस फिफ्टी नाइन और ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा sixteen hundred thirty four point something zero something. तो ये अप्रॉक्सीमेटली इतने के आसपास आंसर आपको मिल जाएगा। हो सकता है नंबर्स यहाँ पर थोड़े से चेंज हो गए हों क्योंकि ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, बच्चों के दिमाग में जो रहता है अब एग्जैक्ट नंबर दिमाग में नहीं रह पाता है बट पैटर्न रह जाता है, तो वो आके बताते हैं। चलिए आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, ये एक नंबर है is divisible by 72, find the value of this. Again बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको क्या करना है, 8 और 9 का डिविजिबिलिटी रूल लगाना है। 8 के डिविजिबिलिटी रूल सबसे पहले लास्ट के 3 डिजिट में देखेंगे, तो यहाँ पर देखेंगे ये नाइन वाई सिक्स है। तो अगर मैं इसको ऐसा काटने की कोशिश करता हूँ तो ये एट वन ज़ा एट कटेगा, सही है, एक बचेगा। अब यहाँ पर, यहाँ पर y की वैल्यू 0 1 2 3 4 5 6 में से कुछ भी हो सकती है, पर ध्यान रखना है कि ये 6 भी है, तो यहाँ पर कटने के बाद जो नंबर आएगा वो 6 के साथ जुड़कर वापस कटना भी चाहिए, ठीक है। चलिए मुझे एक बात बताइए, ऐसा कौन सा नंबर है, ऐसा कौन सा नंबर है 8 के टेबल में जिसके लास्ट में 6 आता हो? तो अगर आप 8 का टेबल पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है, सही है, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है। यानी यहाँ पर 8 से डिवाइड करने के बाद, यहाँ से 8 से डिवाइड करने के बाद मुझे कितना बचना चाहिए, 5 बचना चाहिए। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एट प्लस फाइव करता हूँ, तो ये कितना आता है, तो ये आ जाता है 13, यानी यहाँ पर इसकी वैल्यू 3 हो जाएगी। तो जैसे ही आप 8 से काटेंगे वापस तो 1 टाइम्स में फिर कटेगा और 5 बचेगा 56, तो ये 7 टाइम्स में कैंसिल आउट हो जाएगा। तो एक तरीके से y की वैल्यू मुझे 3 मिल गई है। तो y की वैल्यू कितनी मिल गई है, 3, ठीक है। अब ये नंबर की बात कर लेता हूँ, nine four x two nine, y की जगह हम कितना लिख सकते हैं, y की जगह हम लिख सकते हैं 3 और फिर यहाँ पर 6। 11 का डिविजिबिलिटी रूल हम सभी को पता है, अल्टरनेट नंबर्स लेने होते हैं और उन सभी का जो सम करके जो डिफरेंस है वो या तो 0 आना चाहिए या 11 आना चाहिए, 22 आना चाहिए, 11 का कोई मल्टीपल आना चाहिए। तो यहाँ पर अगर मैं इन सबको ऐड करूँ तो ये 9 और 9 और 6, तो ये कितना हो जाता है, ये हो जाता है 18 और 6 24, और सामने माइनस करने पर क्या रहेगा, प्लस एक्स भी रहेगा, और इसके साथ माइनस करने पर रहेगा 4 2 6 6 3 9। अब ये डिफरेंस या तो 0 हो या 11 हो, तो 0 तो हो नहीं सकता, तो 11 बनाने की ही कोशिश करते हैं। चलिए अगर मैं 24 में से 9 घटा दूं, अगर मैं 24 में से 9 घटा दूं तो कितना बचेगा? तो अब आप बोल सकते हैं कि अगर मैं 24 में से 9 घटा देता हूं तो मेरे पास 15 बचेगा, सही है। क्या मैं इस नंबर को इतना बढ़ा दूं, इस नंबर को इतना बढ़ा दूं कि माइनस करने पर या तो 11 है या 22 आए, ऐसा कुछ कर सकता हूं? बिल्कुल कर सकता हूं। तो देखिए जैसा कि मैंने अभी आपको बोला कि यहाँ पर मुझे माइनस करने के बाद 11 या 22 के टेबल में कुछ आना चाहिए, डिफरेंस आना चाहिए। तो यहाँ अगर मैं इसे 7 कर देता हूँ, 7, तो ये दोनों का एडिशन कितना हो जाता है, ये हो जाता है कितना, 31। और इसमें से अगर मैं 9 माइनस करता हूँ तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 22, और यहाँ पर ये 11 से डिविजिबल हो जाएगा। यानी एक तरीके से वाई एक्स की वैल्यू भी मुझे मिल गई है कितनी, 7। तो अब मैं यहाँ पर इसे पुट कर दूंगा और आंसर बता दूंगा। तो ये हो जाएगा 14 प्लस तीन तिया नौ, आंसर होगा ट्वेंटी फाइव। बोलिए क्लियर है? तो ये डिविजिबिलिटी रूल का क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था। थोड़ा और डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो एडवांस Maths का कोर्स, वहाँ पर मैंने आपको काफ़ी डिटेल में ये सारी चीज़ें कवर कराई हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, the lateral surface area of cylinder is इतना and that area of base is इतना, find the volume of the cylinder. Lateral surface area, lateral surface area कहने का मतलब क्या होता है, सिलेंडर का जो आजू बाजू वाला हिस्सा है, लिटरल सरफेस एरिया, ये वाला, ये आपको दिया हुआ है इतना और बेस एरिया दिया हुआ है इतना, वॉल्यूम निकालना है आपको, तो कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले हमें ये बताइए कि क्या आपको इसका वॉल्यूम का फॉर्मूला पता है? वॉल्यूम कितना होता है? Base into height. सबसे पहले तो ये समझिए कि यहाँ पर जो वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, base area, basically base area, base area into height. अब यहाँ पर मुझे बेस एरिया पता है, बेस एरिया मुझे पता है, हाइट मिल जाए कहीं से तो मेरा काम हो जाएगा। इस चीज से क्या मैं हाइट निकाल सकता हूँ? तो चलिए यहाँ से कोशिश करते हैं। आपके पास क्या है, आपके पास है लिटरल सरफेस एरिया। तो लिटरल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है? लिटरल सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच। ठीक है, ये कितना दिया हुआ है? ये दिया हुआ है फोर सिक्स टू। क्लियर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, सेंटीमीटर स्क्वायर। ये जो वॉल्यूम आपको बेस एरिया दिया हुआ है ये क्या है? ये है आपका पाई आर स्क्वायर. ये क्या है आपका? पाई आर स्क्वायर. ये कितना दिया हुआ है? ये दिया हुआ है three forty six point five. तो मैं यहाँ से इस चीज़ से पहले आर निकाल लेता हूँ, यहाँ पर पुट करूँगा तो मुझे हाइट मिल जाएगी और उसके बाद मैं इजीली वॉल्यूम निकाल सकता हूँ। वॉल्यूम क्या होता है? वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच. बोलिए क्लियर है? यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई। चलिए ये पाई क्या है, तो इसको मैं ऐसा लिख देता हूँ, पाई का मतलब होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन। मैं इसे सॉल्व करूंगा तो आर स्क्वायर की जगह क्या मिलेगा, तो ये मिलेगा three forty six point five into seven upon twenty two. Clear है? यहाँ तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए इसे मल्टीप्लाई कर लेता हूँ। तो इसे सॉल्व करने पर हमें मिलेगा एक सौ दस पॉइंट टू फाइव। ये क्लियर है? ये आर स्क्वायर की वैल्यू है, तो आर कितना होगा, तो ये हो जाएगा टेन पॉइंट फाइव। ये हो जाएगा हमारा रेडियस। ठीक है, अब मुझे जैसे ही रेडियस पता चला तो मैं यहाँ पर पुट करके हाइट भी निकाल सकता हूँ। चलिए टू इंटू पाई का मतलब twenty two upon seven into radius अभी अभी आपने कितना निकाला ten point five into height equals to four sixty two. अब आप इसे सॉल्व कर लेंगे तो आपको हाइट मिल जाएगी। चलिए इसे सॉल्व कर लेते हैं और हाइट कितनी आएगी वो भी निकाल लेते हैं। तो इसे सॉल्व करने के बाद हाइट आ जाएगी सेवन सेंटीमीटर। अब आपके पास रेडियस भी है, हाइट भी है, एरिया बहुत ईजीली निकाल सकते हैं। बोलिए क्लियर है? एरिया क्या वॉल्यूम निकालना था बेसिकली आपको, वॉल्यूम आप बहुत इजीली निकाल सकते हैं। जनरली जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, बेस एरिया इंटू हाइट। आपको बेस एरिया पता है कितना है, three forty six point five into height अभी अभी आपने सेवन निकाल लिया, तो ये आपका वॉल्यूम हो जाएगा। ये आप इस फॉर्मूले पे भी रख के काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से ये आंसर कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई करने के बाद ये आ जाएगा two four two five point five, इतना आपका इसका वॉल्यूम आ जाएगा। बोलिए क्लियर है? इजी क्वेश्चन था, बढ़िया सवाल था, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा कैलकुलेटिव था जैसा कि मैंने कहा। चलिए आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। यह है तेरह हज़ार आठ सौ छाछठ रुपये distributed between A B and C. ये है इनका रेशियो। ए बी का रेशियो क्या है? एट रेशियो नाइन। ए और सी का रेशियो क्या है? देखिए यहाँ पर ए बी है और ए सी है, ध्यान रखिएगा फोर रेशियो फाइव। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर ये एट नाइन है तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एट टेन। तो यहाँ से आपका रेशियो ए बी सी का कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा एट नाइन और टेन। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई आपको। चलिए अब इन सबका टोटल कर लेता हूँ। इन सबका टोटल कितना होगा, तो ये हो जाएगा सत्रह प्लस दस सत्ताईस का। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं मेरे ख्याल से आपको। अब अगर ये सत्ताईस है टोटल, ये टोटल सत्ताईस है तो इतना रुपए इन तीनों में बांटना है। तो सबसे पहले ये जो मेरा सत्ताईस है ये कितने के बराबर होगा, तेरह एट्टी सिक्स सिक्स के बराबर। इसे मैं सत्ताईस से डिवाइड करूंगा तो एक की वैल्यू मिल जाएगी मुझे, और उसके बाद मुझे बी का शेयर निकालना है, यानी नाइन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। बोलिए क्लियर है, यहाँ तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। तो आप इसे नाइन से और मल्टीप्लाई कर लीजिएगा तो ये कुछ अप्रॉक्सीमेट नंबर्स में आ रहा है fifteen hundred forty something point six six या टू टू बाई थ्री। तो यहाँ पर आप इसे देख लीजिएगा। हो सकता है क्वेश्चन जो पूछा गया एग्जाम में एक्चुअल उसमें ये वैल्यू थोड़ी सी अलग दी हुई हो या ऐसी वैल्यू दी हुई हो जो प्रॉपर कैंसिल आउट हो रही है। यहाँ पर अभी मैंने ऐसी डमी वैल्यू रख ली थी, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए ज्योमेट्री से है। AD is angle bisector of angle A, AB equals to 11 centimeter, AC equals to 21 centimeter, BD is 3 centimeter less than C, DC. Find AB. तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ बातें बताई हैं। AD जो है वो एंगल बाइसेक्टर है। एंगल बाइसेक्टर कहने का मतलब इसके ये जो दो कोण हैं ये आपस में बराबर होंगे। फिर AB की लेंथ आपको 11 सेंटीमीटर दी हुई है। ओके, AB की लेंथ आपको नहीं, AB नहीं है BC है, BC की लेंथ है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको सही कर लेंगे। ये BC की लेंथ है जो आपको 11 सेंटीमीटर की दी हुई है। चलिए आगे बोला है AC is 21 centimetre, BD is 3 centimetre less than DC। तो ये है BD और ये है DC, इन दोनों की टोटल लेंथ कितनी है 11। तो मुझे बताइए, आप इसे x और x plus three भी ले सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, बट हम जनरली यहाँ से समझ पा रहे हैं कि अगर 3 सेंटीमीटर कम है और दोनों का समेशन 11 होना चाहिए तो ये कुछ चार सात में बनना चाहिए कि जैसे चार प्लस सात ग्यारह हो जाए और दोनों का डिफरेंस भी तीन हो जाए। तो B D is three centimetre less, यानी ये चार होगा तो ये सात होगा। अब आपको पता है जो एंगल बाइसेक्टर होता है वो क्या करता है, वो सामने वाली भुजा पर यानी इन दोनों को उसी रेशियो में काटेगा जिस रेशियो में इनकी ये वाली साइड्स होंगी। यानी मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि जो इनका रेशियो है वही रेशियो इसका और इसका भी होगा। तो अगर इसका सात चार है तो इसका भी सात चार होगा। अब यहाँ से सात की वैल्यू इक्कीस है तो तीन गुना हुआ तो चार की वैल्यू चार दिया बारह सेंटीमीटर होगी। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, कुछ भी नया नहीं था। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, मार्क प्राइस है 2720, after giving a discount of 25% there is a loss of 15%, find CP। तो बेसिकली आपसे बोला है कि अगर मैं 25% का डिस्काउंट दे देता हूं तो मुझे 15% का लॉस होता है। ये वाली बात आपको यहाँ पर समझ में आ गई। तो चलिए सपोज, सपोज मैं ये मान रहा हूँ कि अगर यहाँ पर ये मेरा मार्क प्राइस है तो इस पर अगर मैं पंद्रह पच्चीस परसेंट का बेसिकली डिस्काउंट दे दूँ, 25% डिस्काउंट देने का मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा कि सत्ताईस सौ बीस बटे चार यानी छः सौ अस्सी रुपये का अगर मैं डिस्काउंट दे दूं, अगर मैं छः सौ अस्सी रुपये का डिस्काउंट दे दूं यानी मैं सामान बेच रहा हूं कितने में, दो हज़ार चालीस रुपये में। ये जो है ये एक्चुअली मेरा पंद्रह परसेंट लॉस है। अच्छा, जो भी लॉस होता है वो कॉस्ट प्राइस पर होता है, तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि ये मेरा पंद्रह परसेंट का लॉस है यानी कॉस्ट प्राइस का एट्टी फाइव परसेंट ये कितने के बराबर है, टू ज़ीरो फोर ज़ीरो के बराबर है। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई। तो बस आपको क्या करना है, आपको यहाँ से इसे डिवाइड कर देना है और सीपी निकल जाएगा आपका। ये कितना होगा, ये चौबीस सौ होगा और यही आपका सही आंसर होगा। तो बस इतना सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, x की power eight minus four thirty three x की power four plus sixteen equals to zero. आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। देखिए कुछ मत करिए, ये जो ये वाला पोर्शन माइनस वन है ना, इसको इक्वल टू के इधर करिए और x की पावर फोर से डिवाइड कर दीजिए। तो ये कितना हो जाएगा, x की power four plus sixteen upon ये हो जाएगा x की power four equals to four thirty three. अब ये ऑब्वियसली किसी ना किसी का स्क्वायर होगा। ये किसका स्क्वायर दिख रहा है आपको, ये चार का स्क्वायर दिख रहा है, तो चार दूनी आठ। कहने का मतलब क्या कि ये x की power four plus sixteen upon x की पावर फोर प्लस एट और इक्वल टू के इधर भी मुझे प्लस एट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप इस पोर्शन को जरा ध्यान से देखिए, इस पोर्शन को, क्या ये पोर्शन आपको x square plus four upon x square का होल स्क्वायर नहीं दिख रहा? बोलिए, अगर ये आपको दिख रहा है तो फिर वेल एंड गुड है। चलिए यहाँ पर ये टोटल कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर मैं आठ जोड़ दूंगा तो ये हो जाएगा फोर फोर्टी वन, यानी ये किसका स्क्वायर है, ट्वेंटी वन का स्क्वायर है ये। तो कुल मिलाकर मैं बोल सकता हूँ कि x square plus four upon x square equals to twenty one होगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। अब अगेन ये भी तो किसी का स्क्वायर है, ये किसका स्क्वायर है, क्या ये x plus two upon x का स्क्वायर दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है। प्लस टू ए बी गायब है यहाँ से, कोई दिक्कत नहीं। टू ए बी का मतलब टू इंटू टू होगा यानी फोर होगा, तो मैं बोलूंगा x square plus four upon x square plus four यहाँ भी कर देता हूँ और ट्वेंटी वन प्लस फोर यहाँ भी कर देता हूँ। तो ये क्या हो जाएगा, ये किसका स्क्वायर हो जाएगा, ये हो जाएगा x plus two upon x का होल स्क्वायर हो जाएगा और ये पच्चीस यानी पाँच का होल स्क्वायर हो जाएगा, यानी x plus two by x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। और यही इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। बोलिए क्लियर है, बढ़िया क्वेश्चन था, अच्छा सवाल था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको ये डायग्राम दिया हुआ है और इस एंगल की आपको वैल्यू बतानी है। तो देखिए ये 62 है, ये 36 है, यहाँ पर एडी जो है वो परपेंडिकुलर है और एई जो है वो एंगल बाइसेक्टर है। ये कंडीशन ध्यान रखिएगा, एडी जो है वो परपेंडिकुलर है और एई जो है वो एंगल बाइसेक्टर है। तो यहाँ से आप ये समझ जाएं, आपको मैंने इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स में भी ये चीज़ें एडवांस Maths के कोर्स में अच्छे से डिटेल में बताई हुई हैं कि इस टाइप का या इस कंडीशन पर आंसर कितना आता है। तो इस कंडीशन पर आंसर आता है angle B minus angle C upon two, यानी इन दोनों को माइनस करने का होगा। माइनस करने पर कितना आएगा, तो ये आ जाएगा छः और दो छब्बीस, छब्बीस बटा दो, यानी ये एंगल होगा तेरह डिग्री का। तो यहाँ से ये आंसर मिल गया। बोलिए क्लियर। इसके साथ साथ मैंने आपको ये भी बताया है कि ऐसी कोई सिचुएशन आए जहां पर आपका एक इंटरनल एंगल बाइसेक्टर हो, दूसरा एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर हो, तो ऐसी सिचुएशन में ये एंगल अगर थीटा है तो ये सीधा सीधा थीटा बाई टू हो जाता है। बोलिए क्लियर है। तो यहाँ पर ये सारे छोटी छोटी इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स मैंने आपको बताए हैं जो कि आपको याद रखने लायक हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। एक रेलगाड़ी की गति बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है जो एक खंबे को 20 सेकंड में पार करती है, तो वह 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितनी देर में पार करेगी। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर रेलगाड़ी की लेंथ निकालनी है। तो यह लेंथ, बोलिए क्लियर है, अपॉन खंबे को पार कर रही है, स्पीड है 72 पर ये किलोमीटर पर आवर में है, इसे पाँच बटे अट्ठारह से डिवाइड करना पड़ेगा। ये कितना समय लेती है, 20 सेकंड लेती है। तो यहाँ से क्या मैं लेंथ नहीं निकाल सकता? बिल्कुल बहुत इजीली निकाल सकता हूँ। ये कितनी बार में कटेगा, चार बार में, चार पंजे बीस, बीस इंटू बीस चार सौ, यानी एल हो जाएगा चार सौ मीटर। तो मुझे ट्रेन की लेंथ पता चल गई। अब मुझे इसी स्पीड से आपको 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को भी पार करना है, यानी अब टोटल लेंथ हो चुकी है 600। स्पीड अभी भी बहत्तर किलोमीटर पर आवर है, पर इसे भी पाँच बटे अट्ठारह से डिवाइड करेंगे तो ये चार बीस बार में कटेगा, तो बीस से काट लेंगे इसको तो तीस सेकेंड का समय लगेगा। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई आपको? तो सिंपल सा क्वेश्चन था, कुछ भी नहीं था। तो बस यही कुछ क्वेश्चंस हमें मिले हुए थे आज के लिए। कुछ और भी क्वेश्चंस मिले थे जो मुझे लगा कि थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हो सकते हैं या मुझे लगा कि जिनमें डेटा थोड़ा सा मिसिंग है, तो उन क्वेश्चंस को मैंने आज नहीं लिया है। तो मिलते हैं चलिए अगले वीडियो में। जिनका भी आगे पेपर है उन्हें best of luck, keep studying and stay safe. Thank you.